Hello everyone, आज हम कौन सा subject कर रहे हैं? English English में अभी हमारा कौन सा topic चल रहा है? Sound O हम O sound कर रहे हैं ना तो अभी O sound में हमने दो family words कर लिए आज हम तीसरा family words कर रहे हैं O Y आज हम classwork में O Y family words करेंगे ठीक है? तो आज हम सबसे पहले add letters to make a new words तो हम पहले क्या करते हैं? letter को add करके word बनाते हैं फिर next lesson में वो ही word को हम repeat में लिखते हैं revision कर दे ठीक है? तो आज हम O Y family words लिखेंगे जिसमें O Y सब में common रहेगा जो भी spelling बनेगा उसमें O Y common होगा सिर्फ आगे का letter ही change होगा इसलिए हम उसको O Y family words बोलेंगे ठीक है? start करें C plus O plus Y हम plus को क्या करते हैं? cut करते हैं C O Y कोई next J plus O plus Y तो हम plus को क्या करेंगे? cut करेंगे J O Y joy J O Y joy यह सारे letter blue line से लिखें हैं देखो मैंने इसमें भी blue line से लिखा है इसमें भी blue line से लिखा है small letter कोई उपर से लिखा जाता है red line से बाकी ज़्यादा दर blue line से लिखे ज़्यादे हैं आपको line को आप बहुत ध्यान रखना है कौन सा letter कौन सी line से start करना है red line से या blue line से ठीक है? T plus O plus Y प्लस कोम क्या करेंगे? कट करेंगे T O Y तोई देखो T है न वो red line से शुरू होगा small t भी red line से लिखा जाता है T O Y तोई उसके बाद B plus O plus Y प्लस कोम क्या करेंगे? कट करेंगे B O Y boy तो हो गया हमारा यह O Y family words यह word कोम एक बार यहां पर फिर से sleeping light पर लिखेंगे ठीक है? C O Y O Y J O Y Joy T O Y Toy B O Y Boy तो यह हो गया हमारा O Y family एक बार हम class work में करेंगे same as home work में करेंगे ठीक है? Thank you